आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि कैसे हम फॉर्म 26 AS को डाउनलोड कर सकते हैं from the income tax portal और किस तरह से आप अपनी TDS की डिटेल्स को वेरीफाई कर सकते हैं। So hello friends, this is CA Arti Agarwal from efilingworld. So without wasting time आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। फॉर्म 26 AS download करने के लिए सबसे पहले आपको अपने इंटरनेट ब्राउजर पे जाकर टाइप करना है www.incometax.gov.in। यहाँ पर जाकर आपको क्लिक करना है लॉगिन पर। यहाँ मैं एज्यूम कर रही हूँ कि आप एक रजिस्टर्ड यूजर हैं। अगर आप एक रजिस्टर्ड यूजर नहीं हैं तो इस कंडीशन में आपको जाना है रजिस्ट्रेशन पर। रजिस्टर बटन पर क्लिक करके आप खुद को रजिस्टर कराएंगे। उसके बाद में आप लॉगिन बटन पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आपको अपने लॉगिन क्रेडेंशियल्स एंटर करने हैं। Login user ID is generally your PAN card, तो यहाँ पे आप अपना पैन कार्ड एंटर करेंगे। पैन कार्ड एंटर करने के बाद में आप क्लिक करेंगे कंटिन्यू पर। यहाँ पर चेक बॉक्स पर क्लिक करके आपको एंटर करना है अपना पासवर्ड। फिर क्लिक करना है कंटिन्यू बटन पर। ये आपका यूजर स्पेसिफिक डैशबोर्ड ओपन हो गया है। यहाँ पर ई फाइल बटन पर जाना है, फिर इनकम टैक्स रिटर्न पर जाकर सेलेक्ट करना है व्यू फॉर्म 26 AS। एक डिस्क्लेमर मैसेज देगा जो आपको कंफर्म कर देना है। कंफर्म करते ही ये आपको रीडायरेक्ट कर देगा from income tax portal to TRACES की वेबसाइट, क्योंकि हम जो 26 AS download करेंगे that will be from the TRACES website. Income tax की वेबसाइट से हम उसे डायरेक्टली डाउनलोड नहीं करते हैं। यहाँ I agree पे चेक बॉक्स पे क्लिक करके आप प्रोसीड कर देंगे। एट द डाउन साइड आप देखेंगे एक ऑप्शन है व्यू टैक्स क्रेडिट फॉर्म 26 AS, इस पे आप क्लिक कर देंगे और यहाँ पर आके आपको अपना रेलिवेंट असेसमेंट ईयर सेलेक्ट करना है। हम अभी फाइनेंशियल ईयर 2021 के लिए क्योंकि 26 AS download कर रहे हैं, जिसका रेलिवेंट असेसमेंट ईयर होता है 21-22। आई होप आप लोग को ये कॉन्सेप्ट क्लियर है। असेसमेंट ईयर एक ईयर आगे चलता है। अगर हम 19-20 की बात कर रहे हैं, अगर हम बात कर रहे हैं 19-20 फाइनेंशियल ईयर की, तो उसका असेसमेंट ईयर होगा 2021। अगर हमारा फाइनेंशियल ईयर है 2021 तो उसका असेसमेंट ईयर क्या होगा, उससे एक, एक, एक असेसमेंट ईयर आगे 21-22। तो यहाँ पर क्योंकि हमारा फाइनेंशियल ईयर है 2021 तो हमने असेसमेंट ईयर सेलेक्ट किया है 21-22। व्यू एज आप करेंगे HTML, view and download पे क्लिक करेंगे।
लोड हो रहा है ये, और फिर आप करेंगे एक्सपोर्ट एज पीडीएफ। बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड प्रोसेस नहीं है ये। हमारी इनकम टैक्स की वेबसाइट चेंज हो चुकी है, बट ट्रेसेस की वेबसाइट में अभी कुछ भी चेंजेस नहीं आए हैं। तो जैसे हम पहले 26 AS डाउनलोड कर रहे थे वैसे ही अब करेंगे, बस हमारे इनकम टैक्स के पोर्टल पे जो ऑप्शंस हैं उनकी शफलिंग हो गई है। तो 26 AS मेरा डाउनलोड हो चुका है। So here you can see 26 AS। I hope इस वीडियो से आपको ये चीज़ तो समझ में आ गई होगी कि आपको किस तरह से 26 AS को डाउनलोड करना है from the new portal of income tax. Next video में हम एक नया टॉपिक डिस्कस करेंगे, that is analysis of 26 AS। So please अगर आपको ये वीडियो रेलिवेंट लगी हो तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा, लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस ज़रूर करिएगा सो दैट जो भी इंफॉर्मेटिव वीडियोस मैं अपलोड करूंगी इस चैनल पे उसका मैक्सिमम बेनिफिट आप लोगों को मिल पाए। Thank you so much.